हेलो ब्यूटीफुल लेडीज़, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? मैं रेशु एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ आज के इस नए वीडियो में। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ नॉर्मल डिलीवरी के तीन लक्षण, जिससे आप आसानी से अंदाज़ा लगा पाएंगे, मतलब पहचान पाएंगे कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी ही होनी है। मतलब अगर ये लक्षण नज़र आते हैं तो नॉर्मल डिलीवरी होने से कोई नहीं रोक सकता, फिर खुद डॉक्टर भी नहीं रोक सकते। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग में से ऐसे सत्तर परसेंट लोग हैं जो वीडियो तो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो क्या जाता है चैनल को सब्सक्राइब करने में? फ्री है, कोई पैसा नहीं लगना आपका, कोई टैक्स आपका नहीं लगना है, तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो रेड कलर का बटन है उसको ग्रे कर दीजिए, पास में जो घंटी है उस पर दबा लीजिए। तो इससे क्या होगा, आने वाले वीडियो का आपको टाइम टाइम पे पता चल पाएगा और सारे वीडियो आप देख पाएंगे घर बैठे फ्री में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, शायद आपको पता नहीं होगा कि नॉर्मल डिलीवरी कब पॉसिबल हो पाती है। सबसे पहली चीज़ जो नॉर्मल डिलीवरी के लिए ज़रूरी होती है वो होता है आपका नौवें महीने का अल्ट्रासाउंड। जैसे कि डॉक्टर आपको नौवें महीने में अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए बोलते हैं। अल्ट्रासाउंड सिर्फ डॉक्टर इसीलिए कराते हैं आपकी डिलीवरी की सिचुएशन पता करने के लिए कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी, नहीं हो पाएगी, कि सिजेरियन करनी पड़ेगी। तो ये सारी बातें ना आपके लास्ट अल्ट्रासाउंड से क्लियर हो जाती हैं, जो कि आपका नौवें महीने में डॉक्टर करवाते हैं। तो अगर आपको भी डॉक्टर ने बोला है कि नौवां महीना आपका लग गया है, आप अल्ट्रासाउंड करवा लीजिए, तो आपको करवा लेना चाहिए। एक तो आप नॉर्मल डिलीवरी की टेंशन से फ्री हो जाते हैं, आपको पता चल जाता है कि हाँ नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। और दूसरा, आपको लास्ट टाइम पे फालतू में इधर उधर नहीं भटकना होता है। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है तो डॉक्टर सिजेरियन बता देगा, और अगर सब कुछ नॉर्मल है तो डॉक्टर नॉर्मल डिलीवरी बता देगा। तो ये आपके फ़ायदे के लिए ही होता है। तो आप नौवें महीने का अल्ट्रासाउंड सबसे पहले ज़रूर कराएं। अब नौवें महीने के अल्ट्रासाउंड में डॉक्टर कुछ ऐसे पॉइंट्स देखकर आपको बताते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी। सबसे पहला पॉइंट होता है बच्चे का सर नीचे होना, मतलब बच्चे की सेफलिक पोजीशन होना। अल्ट्रासाउंड में लिखा होता है सेफलिक पोजीशन या वर्टेक्स पोजीशन। अगर ये दो पोजीशन बच्चे की लिखी हुई है तो मतलब आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी, नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी नहीं आएगी। ठीक है, अब जरूरी नहीं आप अल्ट्रासाउंड से ही पता कर सकती हैं कि आपके बच्चे ने हेड डाउन किया है नहीं, आप वैसे भी पता कर सकती हैं। आप कुछ लक्षणों से भी पता कर सकती हैं, जैसे कि आपका बैक पेन ज़्यादा बढ़ जाना, पीठ कमर में दर्द ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसका मतलब है आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ चुका है। हेड डाउन पोजीशन में आने का दूसरा लक्षण होता है कि आपको पेल्विक एरिया पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ने लगेगा, नीचे ऐसे फील होने लगेगा जब आप खड़ी हैं, चल रही हैं, तो ऐसा लगने लगेगा कि कुछ बीच में फंसा हुआ है और जब मैं चलूँगी तो कुछ नीचे गिर ना जाए। अगर इस तरीके की फीलिंग आपको आ रही है तो मतलब आपकी नॉर्मल डिलीवरी पक्की है, बच्चे ने सिर नीचे कर लिया है। अब इसके बाद नौवें महीने में जैसे कि अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में आपका ए एफ I level, आपके बच्चे का वजन, सब कुछ सही है, नॉर्मल है, तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी तो फिर हो ही जाएगी, ठीक है। तो आप लास्ट अल्ट्रासाउंड जैसे करवा लेते हैं तो डॉक्टर से कंसल्ट करें, आपका एएफआई लेवल कितना है और आपके बच्चे का वेट कितना है, बच्चा, बच्चे का वेट ठीक है या नहीं। जैसे कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए बच्चे का वजन ढाई किलो से लेके साढ़े तीन किलो तक हो नॉर्मल होता है, मतलब ढाई किलो से लेके साढ़े तीन किलो तक बच्चे की नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है, कोई परेशानी नहीं आती है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा है या कम है तो फिर नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी आती है, क्योंकि जब आपका बच्चा हेल्दी होता है तो नॉर्मल डिलीवरी में आपकी हेल्प करता है, मतलब बच्चा अच्छा खासा वेट है बच्चे का, बच्चा हेल्दी है पूरे तरीके से, तो नॉर्मल डिलीवरी में जब आप पुश करते हैं तो बच्चा भी जोर लगाता है बाहर की तरफ निकलने में। लेकिन अगर आपका बच्चा वीक है, वजन बच्चे का कम है, तो बच्चा फिर आपका साथ नहीं दे पाता है, फिर नॉर्मल डिलीवरी में प्रॉब्लम आ जाती है, बच्चा बीच में फंस जाता है या आप पुश करते करते थक जाते हैं, आपका बीपी हाई हो जाता है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम अगर आ जाती है लास्ट टाइम पे तो फिर सी सेक्शन डिलीवरी डॉक्टर को करनी पड़ती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, अगर नौवें महीने में आपका बीपी नॉर्मल है, आपका बीपी हाई नहीं हो रहा है, सही है एकदम 120/80 बीपी नॉर्मल होता है, यहाँ तक अगर आपका बीपी है तो नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी नहीं आएगी। लेकिन आपका बीपी हाई हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, तो फिर नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती है, नॉर्मल डिलीवरी में फिर परेशानियाँ आ सकती हैं। इसलिए टाइम टू टाइम डॉक्टर्स के टच में रहें, डॉक्टर से अपना बीपी चेक करवाते रहें डिलीवरी से पहले, ठीक है। आपको पता चलता है कि आपका बीपी हाई जा रहा है तो। और इसके साथ ही अपना शुगर लेवल भी चेक कराते रहें, शुगर लेवल भी हाई नहीं होना चाहिए, 130 तक शुगर लेवल नॉर्मल होता है, इससे ज़्यादा अगर जा रहा है तो आपको डॉक्टर से अपनी सलाह लेनी चाहिए और बात करनी चाहिए कि इसके लिए क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका शुगर लेवल भी हाई है तो भी नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी आती है। तो अगर आपका बीपी नॉर्मल है और शुगर लेवल नॉर्मल है तो नॉर्मल डिलीवरी होने से फिर कोई नहीं रोक सकता। और इसके साथ एक और चीज़ मैटर करती है, वो होता है एच बी, हीमोग्लोबिन। अगर आपका हीमोग्लोबिन 11 पॉइंट तक है तो नॉर्मल डिलीवरी आपकी आसानी से हो जाएगी, नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी नहीं आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये ऐसी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो अगर आपको नौवें महीने में क्लियर पता चल जाती हैं तो आप श्योर हो जाते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी, नॉर्मल डिलीवरी से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है फ्रेंड्स। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, thank you.